नमस्कार, 24 का रण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। देश की सत्ता पर एक बार फिर PM Modi काबिज हो चुके हैं। वहीं PM Modi ने शपथ लेते ही देश के विकास के लिए अपनी रफ्तार को बढ़ा दिया है। PM Modi लगातार बैठकों पर बैठकें कर रहे हैं तो दूसरी तरफ संसद में विपक्ष के नेता पर ही कांग्रेस में राड़ छिड़ी हुई है, क्योंकि Rahul Gandhi हर बार की तरह इस बार भी अपनी जिम्मेदारी से भागते नजर आ रहे हैं। वहीं INDIA Alliance के दलों में भी कांग्रेस के नेतृत्व को लेकर सवाल बने हुए हैं। तो क्या विपक्ष PM Modi का कर पाएगा सामना या फिर अपनी खींचतान में बिखर जाएगा इंडी गठबंधन? इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव कुमार। आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो डॉक्टर साहब, क्या वाकई में Rahul Gandhi के अंदर इतनी भी हिम्मत नहीं है कि वो PM Modi का सामना कर लें?
देखिए, वो तो कभी भी सामना नहीं कर सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी जब ये खबर आई कि सीडब्ल्यूसी ने घोषणा की है या डिसाइड किया है कि राहुल बाबा प्लीज नेता प्रतिपक्ष बन जाएं, लीडर ऑफ अपोजिशन बन जाएं, तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर खुशी की लहर दौड़ गई कि ये बड़ा अच्छा होगा। क्यों? एलओपी को शैडो Prime Minister कहा जाता है, उनकी अपनी जिम्मेदारी होती है और जब भी संसद चलता है तो उस दौरान उनके पास कुछ अधिकार भी होते हैं और कुछ दायित्व भी होता है। बार बार बोलना पड़ेगा। तो Rahul Gandhi का तो ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, वो जितना बोलते हैं उतना बीजेपी को फायदा होता है। तो सब लोग कह रहे हैं कि भाई कोई समझदार व्यक्ति ना बने, Rahul Gandhi बन जाए तो दो हज़ार उनतीस का काम यही खुद अपने कर देंगे पांच साल के अंदर। भाग जाएंगे तो यही एक दो महीने तक लोग कहेंगे भाग गया भाग गया, भगोड़ा है भगोड़ा है, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता। लेकिन अगर बन गए तो पांच साल तक इंटरटेनमेंट होता रहेगा। प्लस बहुत सारे समितियों में जगहों पे उनका काम होता है जहां आमना सामना प्रधानमंत्री से होगा। एक दिन पंद्रह मिनट ऑफिस के बाहर इंतजार करने के लिए बिठा दिया Rahul Gandhi की, उसी दिन जो है हालत खराब हो जाएगी, वो छोड़ छाड़ के भाग जाएंगे। और वैसे भी इज ए कैजुअल पॉलिटिशियन, इनको छुट्टी भी, भी जाना है, दोस्तों से भी मिलना है, पंद्रह दिन रहते हैं हिंदुस्तान में, पंद्रह दिन बाहर रहते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हो जाएगी तो वो तो अलग है कहानी। लेकिन बवाल क्या मच रहा है, सबसे बड़ी चिंता Congress Party की अभी क्या है? सबसे बड़ी चिंता है कि कर्नाटक में कैसे संभाला जाए सरकार। वहां सरकार टूट की कगार पे है। आज सिद्धरामैया ने अपने राइट हैंड को, जो चुनाव हार गया, उसको सामने कर दिया एम लक्ष्मण को। वो Congress Party के दफ्तर से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, वो ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन भी है, और वो कह रहे हैं कि Rahul Gandhi जो आकर के गारंटी दी है उसको बंद करो, कोई फायदा नहीं है, उससे नुकसान ही हुआ है। हम लोगों ने बहुत लोगों को फायदा पहुंचाया और देखिए क्या रिजल्ट आया, लोग फायदा ले भी लिए और भारतीय जनता पार्टी को वोट कराए, तो इससे कुछ फायदा नहीं होने वाला है, इसको बंद करो। ये अनायास दिया हुआ बयान नहीं है, या फिर चुनाव में मिली हार के बाद फ्रस्ट्रेशन नहीं है। वहां क्या होना है, वहां सिद्धरमैया को ढाई साल के बाद D.K Shivkumar को वहां बनाना है। ढाई साल ढाई साल का जो है वो सिस्टम बना था। अब इनके लोग कह रहे हैं कि हम तो नहीं अब छोड़ेंगे, सिद्धरमैया पांच साल रहेंगे, D.K Shivkumar क्या करेंगे? और इसलिए अभी से गोलाबंदी चालू है। गोलाबंदी इसलिए भी चालू है क्योंकि अगर सब कुछ स्मूथ रहा तो D.K Shivkumar कहेंगे कि भाई ढाई साल हो गया, अब हमको मुख्यमंत्री बनने दो। तो पहले से ही Rahul Gandhi के खिलाफ, Rahul Gandhi की योजनाएं या Rahul Gandhi की गारंटी, उसके ऊपर सवाल खड़े करना शुरू कर दिया गया, मतलब डीलेजिटिमाइज हो रहे हैं। अब जिन नौ राज्यों में Congress Party खाता नहीं खोल पाई है, वहां के कांग्रेस के लोग क्या आरती उतारेंगे? तुम्हारी गारंटी तो काम नहीं आई। नौ राज्यों में आपने खाता तक नहीं खोला, वहां कांग्रेसी क्या करेंगे? वो तो कहेंगे कि भाई हम तो बर्बाद हो गए Rahul Gandhi के चक्कर में। तो ये जो है कुछ दिन की, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। Congress Party के अंदर वो कहते हैं प्रेशर कुकर में धीरे धीरे जो है वो प्रेशर जो है वो जमा होता है, एक बार सीटी बजती है और अगर सीटी को किसी ने दबाने की कोशिश की तो ब्लास्ट कर जाता है। तो Congress Party के अंदर जो है वो प्रेशर जो है, इंटरनल प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। क्यों? क्योंकि दो खबरें जो कोई मीडिया नहीं बता रहा, दिखा नहीं रहा और जिसका प्रचार प्रसार ये भारतीय जनता पार्टी वाले नहीं कर पा रहे हैं, वो ये है कि नौ राज्यों में Congress Party जीरो पर रही और सोलह राज्यों में Congress Party की संख्या जो है, जो वोट परसेंटेज है जो है वो घटी है। तो इन सोलह राज्यों में जो वोट परसेंटेज घटा है उसके लिए कौन जिम्मेदार है? कांग्रेसी अब ढूंढ रहे हैं Rahul Gandhi को।
तो कांग्रेस के यहाँ पर कहें कि जो नेतृत्व है Rahul Gandhi का, उसको लेकर ना सिर्फ कांग्रेस में बल्कि INDIA Alliance में भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं। खासतौर से महाराष्ट्र में राहुल के नेतृत्व को लेकर कई सवाल खड़े हुए हैं।
देखिए, महाराष्ट्र में तो शुरुआती दौर से ही है, लेकिन महाराष्ट्र के रिजल्ट ने इस बार भारतीय जनता पार्टी को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि हम अपने सहयोगी दलों में किसे रखें या फिर अकेले चुनावी मैदान में जाएं। जिस तरीके से अजीत पवार हैं, अजीत पवार अपने चाचा से धोखेबाजी करके या उनसे बार्गेनिंग करके या किसी भी स्तर पर अलग हुए। ये भारतीय जनता पार्टी का मसला नहीं है, लेकिन शरद पवार उस अवधारणा को लोगों तक पहुंचाने में कामयाब तो जरूर हुए कि भारतीय जनता पार्टी ने हमारी पार्टी को तोड़ दिया। दूसरी तरफ शिवसेना में भी दो टुकड़े हुए और उसमें भी शिंदे ये एस्टेब्लिश नहीं कर पाए कि उद्धव ठाकरे की गलती के कारण शिवसेना टूटी है, भारतीय जनता पार्टी के इसमें कोई भूमिका नहीं है। अब ये लोग तैयारी कर रहे हैं आगे की। छोटी सी सफलता मिली है और सफलता पचाना बड़ा मुश्किल होता है। छोटी सी सफलता को भी पचाने के लिए क्षमता ज्यादा चाहिए, जैसा PM Modi ने एनडीए की मीटिंग में कहा था कि हम सफलता और असफलता दोनों को पचाना और उसे देखना, सुनना, समझना जानते हैं। अगर सफलता भी कभी मिली है और बड़ी-बड़ी सफलताएं मिली है तो उस समय भी इन लोगों की तरह बौखला नहीं गए थे, जैसा कि विपक्षी पार्टियां बौखला रही है और वो अति उत्साहित हो गई है कि हमने झंडे गाड़ दिए हैं। यानी कि भारतीय जनता पार्टी अकेले जितनी सीटें लाई है तुम सब मिलकर भी नहीं ला पाए, फिर भी बार-बार कह रहे हो कि हमारी जीत हुई है, PM Modi की हार हुई है। अब शरद पवार यही चाहते हैं कि वहां पर एक प्रेशर बनाया जाए कांग्रेस के ऊपर भी, क्योंकि पहले नाना पटोले ने कहा कि इस बार विधानसभा के चुनाव में तो कांग्रेस को ज्यादा सीटें मिलनी चाहिए, पहले से ज्यादा सफलता मिली है कांग्रेस को, तो इसलिए महाराष्ट्र में ये तीनों लड़ रहे हैं, शरद पवार, उद्धव ठाकरे और कांग्रेस के बीच जंग शुरू होगी। अभी कुछ और इंतजार कीजिए, भारतीय जनता पार्टी तो अपनी रणनीति बना रही है और जो अभी महाराष्ट्र में हुआ लोकसभा चुनाव के दौरान उसका हिसाब लिया जाएगा विधानसभा चुनाव के दौरान। इसलिए ये अपने गठबंधन मजबूत करने और फिर अजीत पवार और शिंदे को भी सोचने के लिए बोल दिया गया है कि आप लोग तय कर लो अजीत पवार को। इसीलिए जब प्रफुल्ल पटेल को कैबिनेट मंत्री बनाने की बात हुई तो कहा कि अभी और सोचेंगे इस पर, क्योंकि एक सांसद आपके पास है, आप अपने वोटर को भारतीय जनता पार्टी के तरफ कर नहीं पाए और उसके बाद आप बार्गेनिंग ऐसे करते हैं जैसे कि पूरे महाराष्ट्र की राजनीति में सबसे बड़ी भूमिका आपकी है। तो इसलिए इन दोनों को भी सोचने के लिए कह दिया गया है और भारतीय जनता पार्टी अपनी स्ट्रेटजी बना रही है। यानी कि विधानसभा चुनाव में इन लोगों को पता चल जाएगा कि शरद पवार, उद्धव ठाकरे और कांग्रेस की जीत तुक्के की जीत थी या फिर असल में वहां पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लोग हैं या इनके खिलाफ लोग हैं।
तो यहाँ पर इंडी गठबंधन बिखरता दिख रहा है, तो वहीं मोदी जिस तरह से एक्टिव हैं और जो उनकी नई कैबिनेट बनाई गई है उसमें एक बड़ा संदेश देने की कोशिश की गई है, तो क्या ये आने वाले विधानसभा चुनावों को देखते हुए है?
देखिए, मुझे लग रहा है कि पिछले दो तीन दिनों में प्रधानमंत्री मोदी ने कई सारे सिग्नल्स दे दिए। एक, पहले से ये ज्यादा रूथलेस हो गए। बहुत इन्होंने पुचकार लिया, प्यार दे दिया, बर्दाश्त कर लिया कि चलो भाई जाने दो, डेमोक्रेसी है, सब कुछ है। इस बार उनका मूड बिल्कुल अलग है। पहली चीज, पहला सिग्नल क्या है? सवाल लोग उठा रहे हैं, पूछ रहे हैं कि सारे लोगों को तो बना दिया, कोई मुस्लिम चेहरा नहीं है इस पूरे के पूरे कैबिनेट में। तो प्रधानमंत्री को भी मालूम होगा कि भाई इकहत्तर लोगों की लिस्ट है, उसमें कोई मुसलमान नहीं है। तो अगर उन्होंने तैयार किया है तो इसका मतलब एक मैसेज दिया गया कि अपीजमेंट का काम जो है खत्म हो गया। ये 2014 में और हर जगह एक रिप्रेजेंटेशन के तौर पे कि चलो भाई एक मुस्लिम चेहरा डाल दिया जाए। वोट नहीं दिया आपने, नहीं मिलेगा। एक क्लियर कट मैसेज कि आप हमें हराने के लिए वोट करोगे तो अब हमसे कुछ उम्मीद भी मत करना। तो एक मैसेज तो ये गया है कि बहुत ये तल्ख मैसेज है। दूसरा, look at the guest list. आना है आओ, जाना है जाओ, कोई ये नहीं कि आपको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाएगा, चाहे आप गांधी परिवार के हो या फिर आप अपोजिशन लीडर के हो। लोगों को नहीं बुलाया गया। 2014 में ये लोग हारे थे, इनविटेशन दिया गया था, ये लोग आए थे, हर बार आते हैं। इस बार क्या हुआ, जो प्रोटोकॉल कहता है लीडर ऑफ अपोजिशन जो है लोकसभा में कोई है नहीं, जो राज्यसभा का लीडर ऑफ अपोजिशन है, अपोजिशन को आपने न्योता दे दिया, वो भी आकर के बैठे रहे, कोई आदमी कोई उसको ग्रीट नहीं कर रहा, कोई मिल नहीं रहा। क्लियर कट मैसेज, एक जगह जहां खड़गे बैठे वहां बैठे ही रह गए, कोई कोई अभिवादन कोई कुछ नहीं, पीछे की सीट उनको दे दी गई, आराम से आप बैठिए, कोई इसमें। तो कहने का मतलब ये है कि प्रधानमंत्री मोदी न सिर्फ अपोजिशन को मैसेज दे रहे हैं, राजीव ने बिल्कुल सही कहा कि भाई आप ब्लैकमेलिंग करोगे तो प्रधानमंत्री मोदी, जो बहुत सारे लोग तुर्रम खान लोग बैठे हुए हैं कि मोदी के हाथ कट गए, बैसाखी हो गया, ये हो गया, देखिए क्या हश्र हुआ, चाहे वो टीडीपी हो, जेडीयू हो, एक कैबिनेट एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट, एक कैबिनेट एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट, जो मन आया प्रधानमंत्री मोदी का उन्होंने ये किया, कोई दबाव नहीं, कोई प्रेशर नहीं, और ना ही कोई उनके ऊपर प्रेशर डाल सकता है। अभी जब हम लोग शूट करने के लिए आए तो उधर शिंदे गुट की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जा रहा है कि हमें सिर्फ इतना ही मिला, बाकी लोगों को भाई लेना है लो, नहीं लेना है नहीं लो, आप बोल दो कि भाई नहीं रहेंगे साथ में, मुख्यमंत्री का इस्तीफा दीजिए और जाइए घर। आप वहां पे मलाई खा रहे हो, सीटें तुम्हारी कम है और तुम यहां पे बराबरी ढूंढ रहे हो।
तो ये जो अगला पांच साल आने वाला है, प्रधानमंत्री मोदी अपने आखिरी प्रचार के दौरान उन्होंने कह भी दिया था कि किसी को छोड़ा नहीं जाएगा। तो वो मूड जो है वो प्रधानमंत्री मोदी का वो साफ साफ दिख रहा है कि वो अब कोई निगोशिएशन या उसको कह सकते दिल बड़ा करके चीजों को इग्नोर करने वाले मूड में नहीं है। वो सीधे सीधे जो अगर फडणवीस को कहा जा रहा है कि भाई आप दौरे पर निकलिए, पूरे राज्य में घूमिए, तो इसके मत, इसका मतलब है कि तैयारी है। और शिंदे साहब हो या फिर अजीत पवार गुट हो, भाई नहीं लेना है आप बोल दो कि भाई हमको नहीं, आप चुनाव जीते एक वोट को आप गार्नर नहीं कर पा रहे हो, आप अपने ही इलाके में भाई आप अपनी पत्नी को नहीं जिता पाए तो फिर आप काहे का ये दावा ठोक रहे हो। तो एक बात जो समझ में आ रही है, जो इशारा इस डिस्पेंसेशन से मिल रहा है, प्रधानमंत्री का ये जो बदला हुआ रुख दिख रहा है कि यहां कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, टिट फॉर टैट इस पद्धति पे ये सरकार चलेगी।
तो ये पाँच साल अपोजिशन पर भारी गुजरने वाले हैं, ना सिर्फ अपोजिशन बल्कि जो अलायंस है उनको भी एक सीधा संकेत दिया गया है। लेकिन सवाल ये भी है कि जिस तरह से मोदी ने फैसले अभी लिए हैं और आने वाले टाइम पे उन्होंने एक संग दे दिया, लेकिन इस बीच ये भी कहा जा रहा है अपोजिशन की तरफ से कि ये सरकार लंबी चलेगी ही नहीं, सिर्फ पाँच महीने।
अगर अपोजिशन को लगता है तो अपने लिए तैयारी कर ले, क्योंकि अगर पांच महीने सरकार चलेगी तो ये PM Modi के लिए सबसे बेहतर अवसर होगा। अगर पांच महीने सरकार चले और फिर से चुनाव हो जाए तो ये अपोजिशन पार्टी वाले जो इठला रहे हैं, ये सारी सीटें लेकर इनकी सीटें दस परसेंट रह जाएगी। न शरद चंद्र पवार जीत पाएंगे और न ही ये अखिलेश यादव जो उत्तर प्रदेश में ये कह रहे हैं कि हमने पीडीए के कारण जीत हासिल की है, ये भी बच पाएंगे। बहुत गुस्सा है लोगों के अंदर, नाराजगी है, पछतावा भी इस बात को लेकर है कि हमने फुल सपोर्ट नहीं किया और ये चार दिन में इन लोगों ने औकात दिखा दी अपनी कि कैसे PM Modi को कमजोर करने का मतलब एक पूरे वैचारिक संघर्ष को कमजोर करना है। जैसी बातें चल रही है कि PM Modi का कैबिनेट है, कैबिनेट में राज्यों के चुनाव को लेकर बैलेंस बनाने के लिए, जातीय बैलेंस, रीजनल बैलेंस, इन सब के लिए काम किया जा रहा है और इसी तरह से कैबिनेट का फैसला हुआ, कैबिनेट का बंटवारा हुआ है। लेकिन क्या पंजाब में चुनाव होने वाले हैं? कब होगा चुनाव? पंजाब में 2027 में विधानसभा का चुनाव, फिर 2029 की बात करते हैं, पांच महीने की बात छोड़ दीजिए, 2029 में ही होंगे लोकसभा चुनाव। तो पंजाब में अभी कौन सा नजदीकी में चुनाव है? लेकिन मंत्री किसे बनाया जा रहा है? मंत्री बनाया जा रहा है बिट्टू को।
और वो बिट्टू कौन है? वो है बेअंत सिंह के पोते, जिनकी हत्या खालिस्तानियों ने कर दी थी। वहां एक वैचारिक संघर्ष चल रहा है कि देखो आम आदमी पार्टी कहीं न कहीं से खालिस्तानियों को सपोर्ट करती है, अकाली दल जो पार्टी है वो सिखों की पार्टी है, सिखों की राजनीति करती है, तो वो पूरी तरीके से विरोध नहीं कर सकती। और कांग्रेस तो ये बीच बीच में रहती है, ये Congress Party ही है जिसने भिंडरावाला को पैदा किया था। तो वहां पर जो संघर्ष चल रहा है उसमें ऐसे लोगों की जरूरत है जो कि इन खालिस्तानियों से लड़ सके, जो उसके खिलाफ जा सके। केरल की बात देखिए, केरल में अभी कोई ऐसा इंटरेस्ट भारतीय जनता पार्टी को नहीं है, लेकिन कुरियन जॉर्ज को भी बनाया गया और साथ ही सुरेश गोपी को भी बनाया गया। वहां पर भी जॉर्ज को बनाने के पीछे का यही मकसद है कि केरल में जो वैचारिक संघर्ष चल रहा है उसमें वहां के क्रिश्चियन कम से कम आतंकी तो नहीं है, लेकिन मुस्लिम संगठन आतंकी संगठन है, वहां पर जिहाद चल रहा है। और इसलिए अगर हिंदू और क्रिश्चियनों को एक साथ नहीं रखा गया तो केरल कश्मीर से ज्यादा खतरनाक बन सकता है। यह वैचारिक संघर्ष चल रहा है और भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश में कैबिनेट को लेकर जो मोदी ने फैसला किया है उसमें अनुभव, प्रशासन में जो अनुभव रहा है, काम बेहतर किए हो, और साथ ही जो बैलेंस है वो इस विचारधारा के स्तर पर है कि कहां कहां से हमें कैसे रिप्रेजेंटेटिव लाना चाहिए जो उस क्षेत्र में ये जो एंटी इंडिया गैंग की एक्टिविटी है उसको बैलेंस किया जा सके। और ये अभी रुकने वाले नहीं हैं, ये आगे चलेगा और सबको साधने की जो कोशिश है, PM Modi इस बार पंजाब को भी ठीक करेंगे, केरल को भी ठीक करेंगे और उन सब जगहों पे उन लोगों का इलाज करने वाले हैं जो एंटी इंडिया एक्टिविटी करता रहा है, देशद्रोही ये गैंग है पूरा का पूरा, और जो देश को बदनाम करने के लिए विदेश तक पहुंचता है, इन सब का इलाज जल्दी ही होने वाला है।
तो सख्त फैसले मोदी कैबिनेट की तरफ से, मोदी सरकार की तरफ से आने वाले हैं। और इस तमाम जानकारी के लिए और सटीक विश्लेषण के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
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 तो देश की सत्ता पर तीसरी बार मोदी सरकार काबिज हो चुकी है, जिसको लेकर विपक्ष की सांसें फूली हुई हैं। हर राज्य में इंडी गठबंधन के साथ ही गुटबाजी में बिजी हैं, तो बड़ा खेला तो महाराष्ट्र में भी हो सकता है, क्योंकि महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस के नेतृत्व को लेकर ही जंग छिड़ी हुई है। तो वहीं सीडब्ल्यूसी की बैठक पारित प्रस्ताव की धज्जियां खुद Rahul Gandhi ही उड़ा चुके हैं। अब देखना होगा कि ताकतवर PM Modi के सामने विपक्ष एकजुट रह पाता है या नहीं। वहीं Rahul Gandhi का क्या होगा फैसला, इस पर भी नजर रहेगी। आपको इस खबर पे यहाँ पर अपनी कमेंट जरूर करें, आपको वीडियो कैसा लगा शेयर करें और capital tv को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।